अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome back to my YouTube channel cooking with Shaikha. कैसे हैं आप सब लोग दोस्तों? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक हैं और एकदम बढ़िया है। तो दोस्तों, मैं शाइखा आप सबके सामने फिर से हाजिर हूँ एक नई रेसिपी लेकर। तो आज हम कुछ स्पेशल बनाने वाले हैं। तो आज हम बनाने जा रहे हैं KFC चिकन। तो चलिए जल्दी से हम चलते हैं हमारे इंग्रेडिएंट्स के ओर। तो दोस्तों, ये रहे मेरे इंग्रेडिएंट्स जो फर्स्ट मैरिनेशन के और सेकेंड मैरिनेशन के और थर्ड मैरिनेशन के लिए हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों आप प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले मैंने लिया है यहाँ पे चिकन के लेग पीसेस, यहाँ पे बारह लेग पीसेस हैं। ठीक है, तो इनको मैंने पानी में एक टीस्पून विनेगर और एक लेमन जूस और एक टीस्पून सॉल्ट डालकर इस चिकन के लेग पीसेस को उस पानी में डालकर 15 मिनट्स के लिए रखा हुआ था। और उसके बाद इसको वॉश करके इसका पूरा पानी मैंने ड्रेन कर दिया है, यानी इसको स्ट्रेनर में रखकर इसका पानी निकाल दिया है। ठीक, तो दोस्तों यहाँ पे हमें क्रिस्पी फ्राइड चिकन बनानी है, है ना। इसके लिए लगेंगे तीन स्टेप। ठीक है, तो हम इस चिकन को तीन बार मैरिनेट करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करेंगे हमारा पहला स्टेप। तो पहले स्टेप में हम चिकन को मसाला लगाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने लिए हैं बारह चिकन के लेग पीसेस और इसमें जाएगा पेपरिका पाउडर वन टीस्पून, अगर नहीं है तो भी चलेगा दोस्तों, कोई हर्ज नहीं है। Red chilli powder two teaspoon, pepper powder one teaspoon, salt मैंने वन टीस्पून यूज़ किया है, आप अपने हिसाब से यूज़ करिएगा। ठीक है, क्योंकि हमें सॉल्ट सेकेंड स्टेप में भी मिलाना है और थर्ड स्टेप में भी मिलाना है, इसीलिए देखकर यूज़ कीजिएगा। और मैंने लिया है विनेगर टू टेबलस्पून। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, इन सारे मसालों को डालने के बाद इस चिकन पीसेस को अच्छी तरह से इस मसाले में मिक्स करेंगे। ठीक है दोस्तों, एक एक पीस लेंगे और इस तरह से अच्छी तरह से इसको लगाएंगे। ठीक है, और अब इसके बाद हम डालेंगे एक टीस्पून जिंजर पेस्ट और एक टीस्पून गार्लिक का पेस्ट। हम इसको डालकर फिर से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ठीक है दोस्तों, हम एक एक लेग पीस उठाएंगे और अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे और उसके बाद हम इसको रेस्ट होने के लिए कम से कम एक घंटे के लिए रख देंगे। ऐसा करने से दोस्तों हमारे चिकन पीसेस सॉफ्ट भी रहेंगे और जूसी भी। आप यही मेथड बोनलेस चिकन में भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। मैंने यहाँ पे लेग पीसेस लिया है। तो दोस्तों आप इस मैरिनेशन को ओवरनाइट भी रख सकते हैं, टू आवर्स भी रख सकते हैं, आपकी मर्ज़ी, लेकिन मिनिमम वन आवर के लिए रखना होगा। तो इससे क्या होगा दोस्तों, हमारा चिकन अच्छी तरह से गल जाएगा। तो दोस्तों आप चलेंगे हमारे स्टेप टू की तरफ। यह है लिक्विड मैरिनेशन और यहाँ पे हम लेंगे मैदा यानी ऑल पर्पज़ फ्लावर एक cup, pepper powder quarter teaspoon, red chilli powder half teaspoon, salt quarter teaspoon और एक अंडा, ठीक है दोस्तों। तो अब हम इन सारे चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, ठीक है। अब इसके बाद इसमें डालेंगे हमारा चिल्ड सोडा वाटर। मैंने यहाँ पे लगभग वन एंड हाफ कप से टू कप्स तक लिया है, आप रिक्वायरमेंट देखकर यूज़ कीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अब ये गया सोडा इसके अंदर, हम एकदम नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालकर इसका अच्छा सा एक बैटर बना लेंगे, ठीक है दोस्तों। देखिए इसका बैटर इस तरह से लगना चाहिए, ठीक है। ये रनिंग बैटर रहना चाहिए दोस्तों, इसके अंदर एक भी लंप नहीं रहना चाहिए। देखिए बैटर को किस तरह से है ये, है ना रनिंग, ठीक है। तो चलिए दोस्तों ये हमारा सेकेंड स्टेप भी तैयार हो गया। और दोस्तों आप चलेंगे हमारे थर्ड स्टेप के ओर और, और वो है हमारा ड्राई डस्टिंग मैरिनेशन। तो इसमें हम लेंगे मैदा ऑल पर्पस फ्लावर 250 ग्राम्स के आसपास लिया है दोस्तों। पाप्रिका पाउडर मैंने क्वार्टर टीस्पून यूज़ किया है, ginger garlic powder quarter teaspoon, pepper powder half teaspoon, salt quarter teaspoon, लौंग पाउडर मैंने यहाँ पे क्वार्टर टीस्पून यूज़ किया है, mixed herbs quarter teaspoon, parsley मैंने हाफ टी स्पून यूज़ किया है और कॉर्नफ्लेक्स मैंने हाफ कप क्रश्ड यूज़ किया है। इसको हाथों में लेके आप क्रश कर लीजिएगा, ठीक है। तो अब ये सारे चीज़ें गए इसके अंदर। अब इसको हम देंगे अच्छा सा एक मिक्स। मैंने यहाँ पे कुछ सीजनिंग्स दी है दोस्तों, कुछ मिक्स्ड हर्ब्स की और पार्सले की, ठीक है। अगर आपको ऑरिगेनो डालना है तो भी आप डाल सकते हैं, आपकी मर्ज़ी, जो फ्लेवर्स आपको पसंद है वो डालिएगा, ठीक है दोस्तों। अगर इसमें कोई चीज़ नहीं है आपके पास, जिंजर गार्लिक पाउडर या पाप्रिका पाउडर, कोई बात नहीं है दोस्तों। थोड़ा सा जिंजर गार्लिक पेस्ट आप फर्स्ट मैरिनेशन में यूज़ कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अब ये सारे मैरिनेशंस तैयार हो गए। अब ये देखिए हमारी चिकन कैसी लग रही है। मैंने इसको लगभग टू आवर्स के लिए रखा हुआ था दोस्तों, और उसके बाद देखिए हमारी चिकन कैसी लग रही है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, ये रहा चिकन और ये रहा लिक्विड मैरिनेशन और ये रहा हमारा ड्राई मैरिनेशन। तो हम लेंगे हमारी चिकन की पीस, उसे डायरेक्ट डालेंगे हमारे लिक्विड मैरिनेशन में। देखिए इस तरह से जाएगी हमारी चिकन की लेग पीस लिक्विड मैरिनेशन में, और इसके बाद इसको यहाँ से काटेंगे और इसके बाद ये जाएगी हमारी ड्राई मैरिनेशन में, यानी ड्राई डस्टिंग पाउडर में, ठीक है दोस्तों। तो आपको ये ध्यान में रखना होगा जब आप लिक्विड मैरिनेशन कर रहे हैं तो जो भी इसका एक्सेस होगा उसको निकाल देना चाहिए और ड्राई डस्टिंग पाउडर में भी एक्सेस नहीं रहना चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों मैं इसी तरह से इन सारे लेग पीसेस को लिक्विड मैरिनेशन फिनिश कर लूँगी, ठीक है। आप चाहिए तो एक एक करके भी कर सकते हैं। मैंने कुछ बड़ा बाउल लिया है, ये देख सकते हैं ना कितना बड़ा सा है। आप भी ऐसा ही लीजिएगा ताकि इसमें ड्राई डस्टिंग बहुत आसानी से हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। ये देखिए मैं किस तरह से ड्राई डस्टिंग पाउडर यूज़ कर रही हूँ, है ना, क्योंकि ये हमारा आउटर लेयर है दोस्तों, हमें चाहिए कि इसमें फ्लेवर्स कुछ अच्छे आए, है ना। तो इसीलिए मैंने इसमें कुछ सीजनिंग्स दी है दोस्तों। सीजनिंग से इसका आउटर लेयर का फ्लेवर बहुत ही प्यारा आएगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए ये देखिए मैंने सारे लेग पीसेस को ड्राई डस्टिंग पाउडर कर लिया है और जो भी इसके ऊपर एक्स्ट्रा मैदा है या ऑल पर्पस फ्लावर है उसको मैंने निकाल दिया है। एक्सेस जो भी रहेगा उसको निकाल दीजिएगा, ठीक है। आपको इस तरह से दबा दबा कर इसको लगाना होगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए मैं इसी तरह से इन सारे लेग पीसेस को फिनिश कर लूँगी। तो दोस्तों ये देख लीजिए हमारे लेग पीसेस कैसे लग रहे हैं पूरे तीन मैरिनेशन के बाद, है ना बढ़िया। और इसके बाद हम जाएंगे हमारे लास्ट स्टेप, यानी अब है बारी फ्राइंग की। तो फ्राइंग करने के लिए सबसे पहले हम चूल्हा ऑन करेंगे और रखेंगे उस पर कढ़ाई और डालेंगे हमारा कुकिंग ऑयल, ठीक है। और अब वेट करेंगे हमारा कुकिंग ऑयल के अच्छे से गर्म हो जाए। आपको कुकिंग ऑयल को चेक करना पड़ेगा कितना हीट हुआ है। और इस गरम गरम तेल में जाएंगे हमारे लेग पीसेस। तो ये गया पहला वाला और ये गया दूसरा वाला, ठीक है। तो दोस्तों, हम इसको लगभग दो या तीन मिनट के लिए एक ही तरफ से अच्छी तरह से पकाएंगे, ठीक है। जब आपको लगेगा कि ये एक तरफ से अच्छी तरह से पक चुका है, तभी आप इसको पलटाना होगा, यानी इसको टर्न करना होगा। ये दूसरी साइड भी आपको लगभग दो से तीन मिनट अच्छी तरह से पकाना होगा। अगर आपका तेल बहुत गर्म हो गया हो तो थोड़े एक दस सेकेंड के लिए उसको स्लो कर लीजिएगा और फिर से उसको हाई फ्लेम पे रख कर तल लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। ये आप देख सकते हैं ना मैं किस तरह से तल रही हूँ। ये देखिए मेरे चिकन अब तैयार है। अब मैं इसको निकाल दूंगी, ठीक है दोस्तों। ये देखिए हमारे चिकन किस तरह से लग रहे हैं ना, है ना, एकदम सा केएफसी स्टाइल में।
तो चलिए दोस्तों, अब जो भी लेग पीसेस बचे हुए हैं मैं इसी तरह से इन सबको तल लूँगी।
तो एक बार में दो दो करके तल लूँगी। आपको तेल का हीट एकदम मॉडरेट सा रखना होगा दोस्तों। अगर आप इसमें ज़्यादा पीसेस डालकर तलेंगे तो ये ठंडा हो जाएगा। आप अपना तेल का हीट देखकर ही इस चिकन को तलकर निकाल लीजिएगा, ठीक है। तो ये देखिए मेरे चिकन अब रेडी हैं। चलिए अब हम इसको जल्दी से डिश आउट करेंगे। तो दोस्तों ये रहे केएफसी वाले chicken, crispy fried chicken Shaikha के स्टाइल में। तो दोस्तों आप सब लोग इस चिकन को मायोनीज़ के साथ खा सकते हैं और चिल्ली सॉस के साथ खा सकते हैं, हॉट सॉस के साथ भी खा सकते हैं और देसी स्टाइल में भी आप खा सकते हैं दोस्तों। इसके साथ आप हरी चटनी भी यूज़ कीजिए, बड़ा टेस्ट लगेगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे मायोनीज़ लिया है, उसके अंदर थोड़ा सा गार्लिक सॉस मिक्स करके यूज़ किया है, ठीक है। और ये रहा चिल्ली हॉट सॉस, ये भी गार्लिक वाला ही है और ये भी बहुत ही बढ़िया है दोस्तों, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों जल्दी से जाइए अपने किचन में, बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि आपको मेरे ये केएफसी वाले चिकन कैसे लगे। Thank you everyone for watching. Please like, share and subscribe to my channel. Allah Hafiz.